सुप्रभात छात्रों, आज हम हिंदी विषय देखने वाले हैं। हिंदी विषय में हम देख रहे हैं वर्णाक्षर। वर्णाक्षरों में हम सीख रहे हैं स्वर। स्वरों में हमने अ से औ तक के स्वर देखे हैं और आज हम देखने वाले हैं उसके आगे का स्वर। अभी औ के आगे कौन सा स्वर आता है ये आप स्वर गीत में देखें और जानिए। ओके, तो सुनो ये स्वर गीत।
हेलो बच्चों, आपने अपनी मम्मी और दादी माँ से बहुत कविताएँ सीखी होंगी, है ना? लेकिन आज मैं आपको अक्षर सिखाऊँगी। हम इन अक्षरों को सिर्फ पढ़कर ही नहीं, गाकर भी सीखेंगे। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, आप सबको भी मेरे साथ गाना होगा। गाएँगे ना? हाँ। बच्चों, शुरू करते हैं स्वर वर्ण से। लेकिन पहले मुझे ध्यान से सुनो, फिर मेरे साथ बोलो। अ आ इ ई उ ऊ ऋ ए आई ओ औ अं आहा। फिर से अ आ इ ई उ ऊ ऋ ए आई ओ औ अं आहा। चलो अब मेरे साथ गाओ बच्चों। अ आ इ ई उ ऊ ऋ ए आई ओ औ अं आहा। फिर से अ आ इ ई उ ऊ ऋ ए आई ओ औ अं आहा। शाबाश बच्चों, बहुत अच्छा गाया।
सुना ये स्वर गीत? अभी इस स्वर गीत में औ के आगे क्या आया था? अम। क्या है ये? अम है कि नहीं? अब ये अम दूसरे उच्चार से भी जाना जाता है। देखो, इसे हम अम कहते हैं और कभी-कभी ये शब्द में जब आता है तो उसे अन का उच्चार किया जाता है। अभी देखते हैं हम कि वो उच्चार कैसे होते हैं।
अभी यहाँ पे देखो, चित्र में हम अंगूर देख रहे हैं, है कि नहीं? अब ये जो अंगूर है, अभी ये अंगूर बोलते वक्त हम अंग अंग का उच्चार कर रहे हैं। यहाँ पे अम नहीं है, अंगूर है क्या? नहीं, अंगू, अंगूर। तो यहाँ पे जो उच्चार है वो नग में होता है। अभी अम से अंगूर, अम से अंगूर। अभी ये अंगूर शब्द में ये अम जो है शुरू में आया, इसलिए हम कह रहे हैं अम से अंगूर। ओके, अभी हम दूसरा चित्र देखते हैं। क्या है चित्र में? अंडा, है कि नहीं? अंडा शब्द में भी यहाँ पे अंडा है कि नहीं? तो अन ऐसा उच्चार हम कर रहे हैं और अन से अंडा, अम से अंडा। अभी आगे देखो कि अम से क्या हो रहा है। क्या है यहाँ पे? अंजन। यहाँ पे भी हम बोल रहे हैं अन, अंजन। अभी यहाँ अंजन शब्द में अन कहाँ है? शुरू में। तो हम कहेंगे अन से अंजन, अन से अंजन। अभी देखो आगे, अंगूठी, है कि नहीं? अभी अंगूठी शब्द में भी हम अंग, यहाँ पे भी हम अम, अन का उच्चार कर रहे हैं। तो अंगूठी अम से शुरू हो रही है और अंगूठी में अम आ रहा है सबसे पहले, पहला अक्षर है, है कि नहीं? तो हम कहेंगे अम से अंगूठी, अम से अंगूठी। अभी आगे देखो क्या है, अंबर। अभी यहाँ पे जो हम उच्चार कर रहे हैं अम, अंबर, है कि नहीं? अभी यहाँ पे अन नहीं है, अम है। तो ये जो अंबर का अम है यह कहाँ है? शुरू में। अम से अंबर, अम से अंबर। अभी आगे देखो क्या है, अंक। क्या है? अंक। ये जो अंक शब्द है उसमें भी अम आया है शुरू में। यहाँ पे जो उच्चार है अन का है, अंक। ओके, तो अम से अंक, अम से अंक। अभी देखो उससे और भी जो शब्द बन रहे हैं वो हम वो हम पढ़ते हैं। पहला शब्द है अंकुश, उसमें कहाँ आया है अम? शुरू में। दूसरा शब्द है अंजन, उसमें कहा है अम? शुरू में। अभी हम कह सकते हैं अम से अंकुश, अम से अंजन। अभी जो जो तीसरा शब्द है अंगार, तो उसमें भी अम कहाँ है? शुरू में। चौथा शब्द है अंग, उसमें कहाँ है अम? शुरू में।
और जो लास्ट वाला शब्द है अंकित, उसमें भी है शुरू में, तो हम कह सकते हैं अम से अंकुश, अम से अंजन, अम से अंगार, अम से अंग और अम से अंकित, है कि नहीं? तो हमने बहुत सारे शब्द अभी अम से बनने वाले देखे हैं। अभी हम देखते हैं कि ये अम कैसे लिखा जाता है। अम लिखने के लिए आपको क्या करना है? अ लिखना है। क्या करना है? अ लिखना है। और उसके लिए आपको पहले मराठी का तीन, छोटी सी स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन और एक स्लीपिंग लाइन लेनी है। ये अ होने के बाद आपको उसके ऊपर देना है एक छोटी सी एक बिंदी। हो गया आपका अम तैयार। ओके, तो अभी यही अम आपको आपकी होमवर्क की बुक में लिखना होगा। जब तक हम आपकी नोटबुक नहीं देती तब तक आप ये ओम किसी रफ बुक में लिखो और बाद में जब नोटबुक मिलेंगी तब आप वो फेयर बुक में लिख सकते हो। Okay, so thank you, bye, take care.